PG welcome you in PG Point. आज हम आपको करवाने जा रहे हैं Paper 1 के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं that is related to your unit 3। प्रकृतिवाद यानी कि नेचुरलिज्म, इससे लॉन्ग आंसर शॉर्ट क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि प्रकृतिवाद की अर्थ और परिभाषा बताइए, या ये क्वेश्चन आपसे ऐसे भी पूछा जा सकता है कि अलग-अलग कि इसका अर्थ स्पष्ट करो या इसका रूप बताओ या इसके मूल सिद्धांत क्या हैं। तो जैसे आपने इससे पहले आदर्शवाद में पढ़ा था, अगर आपने नहीं पढ़ा तो वो वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा, 20 मिनट्स का होगा, उसमें मैंने पूरा आदर्शवाद आपको समझा दिया है। तो आइए अब समझते हैं कि क्या है प्रकृतिवाद और उसका अर्थ और परिभाषा। प्रकृतिवाद के दर्शन के अनुसार प्रकृति अपने आप में पूर्ण तत्व है। मतलब जो नेचुरलिज्म थे ये क्या मानते थे कि जो प्रकृति है, जो नेचर है, वो अपने आप में क्या है, कंप्लीट एलिमेंट है। इस दर्शन के अनुसार प्रत्येक वस्तु प्रकृति से उत्पन्न होती है। मतलब जो आपके प्रकृतिवादी हैं, जो इनको मानने वाले लोग हैं, वो ये मानते हैं कि जो कुछ भी उत्पन्न हो रहा है वो सब किससे उत्पन्न हो रहा है, नेचर से, यानी कि प्रकृति से, और फिर उसी में मिल विलीन हो जा रहा है, यानी कि पृथ्वी से उत्पन्न होकर के, प्रकृति से उत्पन्न होकर के प्रकृति में ही विलीन हो जाता है। प्रकृतिवादी इंद्रियों से अनुभव से प्राप्त ज्ञान को ही सच्चा ज्ञान मानते हैं ये, और उसके अनुसार सच्चे ज्ञान की प्राप्ति के लिए मनुष्य को स्वयं निरीक्षण परीक्षण करना चाहिए। इन्होंने क्या कहा कि खुद को इंसान को अपना निरीक्षण परीक्षण स्वयं करना चाहिए। प्रकृतिवादी जो थे, यानी कि इसको मानने वाले जो थे, उन्होंने मनुष्य की अपनी एक प्रकृति होती है जो पूर्ण रूप से निर्मल है, उसके अनुकूल आचरण करने में उसे सुख और संतोष होता है, तथा प्रतिकूल आचरण करने में, यानी कि देखो सबका अपना नेचर होता है, और कोई अगर अपने नेचर के विरुद्ध काम करता है तो उसको क्या मिलता है, दुख मिलता है। और जैसे मेरा नेचर मान लो क्या है कि मुझे रात में जग के पढ़ाई करना पसंद है और दिन में कोई बात नहीं, अगर हम लेट उठ रहे हैं तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो ये क्या है कि ये मेरा आचरण है। लेकिन अगर मान लो हम इसमें कंफर्टेबल हैं और फिर मुझसे कोई कह रहा है कि नहीं तुम सुबह 4 बजे ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके पढ़ाई करो और रात में जल्दी सो जाओ, तो क्या होगा उससे ना तो आप पढ़ने में सेटिस्फैक्शन मिलेगा, ना रात में सो पाओगे, उस समय आपको नींद आएगी, तो आपको दुख का एहसास होगा और असंतोष यानी कि सेटिस्फाइड आप नहीं रहेंगे। इसलिए प्रकृतिवादियों के अनुसार मनुष्य की अपनी प्रकृति के अनुकूल ही आचरण करना चाहिए, यानी कि जैसा हमारा नेचर है हम उस हिसाब से काम कर रहे हैं। दूसरे शब्दों में प्रकृतिवादी मनुष्य को अपनी प्रकृति के अनुकूल आचरण करने की स्वतंत्रता देते हैं तथा वे उसे किन्हीं सामाजिक नियमों एवं आध्यात्मिक बंधनों में जकड़ कर नहीं रखना चाहते हैं। इस प्रकार वे प्राकृतिक नैतिक के पक्षधर हैं। प्रकृतिवादी के संबंध में कुछ परिभाषाएं आपकी कैसे हैं, तो ये आप अपने अनुसार पढ़ लीजिएगा। एक आपको कोई स्मरण में रखनी है, जैसे रॉस ने कहा था कि प्रकृतिवादी आपका एक ऐसा शब्द है जिसका शिक्षा संबंधी सिद्धांतों में उन शिक्षा प्रणालियों के लिए प्रयोग किया जाता है जो स्कूलों और पुस्तकों पर आधारित होने के बजाय शिक्षार्थी के वास्तविक जीवन को क्रियात्मक रूप से प्रभावित करने का प्रयास करती हैं। प्रकृतिवादी के रूप में अगर मैं बात करूँ तो आपका पदार्थवादी प्रकृतिवादी होते हैं, एक होते हैं यंत्रवादी प्रकृतिवादी और एक होते हैं जैविक प्रकृतिवादी। तो फिजिकल नेचुरलिज्म का मतलब होता है कि ये बाह्य प्रकृति से संबंधित प्रकृतिवादी जो पदार्थ जगत यानी कि फिजिकल वर्ल्ड के अनुसार मनुष्य को जानने का प्रयास करता है। इसमें शिक्षा जगत का कोई योगदान नहीं दिया गया, यानी कि इसमें एजुकेशन से रिलेटेड कोई <clears throat> इम्पोर्टेंस नहीं दी गई है। जो आपके मैकेनिकल नेचुरलिज्म होते हैं, इसके अनुसार क्या होता है कि विश्व एक प्राणी विहीन यंत्र है जिसका निर्माण पदार्थ एवं गति के द्वारा हुआ है। इसके बाद इस बात के अंतर्गत मनुष्य में चेतन तत्व की अपेक्षा करके ये माना जाता है कि मनुष्य भी इस बड़े यंत्र का भाग है और अपने में वह पूर्ण यंत्र भी है। इसका संचालन बाह्य ये प्रभावों द्वारा होता है। इस वाद ने व्यवहारवादी मनोविज्ञान यानी साइकोलॉजी ऑफ बिहेवियरिज्म को जन्म दिया है। जैविक प्रकृतिवादी की अगर बात करूँ तो ये वाद पशु और मनुष्य के विकास की निरंतरता में विश्वास करता है। जीवन के लिए संघर्ष और सबसे उपयोग का अस्तित्व इसके दो प्रमुख सिद्धांत है। प्रकृतिवाद के मूल सिद्धांत आपके कौन कौन से हैं? तो देखो, पहला कि संसार का कर्ता और कारण दोनों स्वयं प्रकृति हैं। इन्होंने कहा कि संसार का जो कर्ता है यानी कि मनुष्य और जो कारण है, जो कॉज है, जिसकी वजह से चीज़ें सब पॉसिबल है, ये दोनों ही क्या है, अपने आप में नेचर है, प्रकृति है। प्राकृतिक तत्वों के संयोग से रचना होती है। इन्होंने कहा कि जो नेचर में एलिमेंट्स प्रेजेंट है, इन्हीं का जब संयोग होता है, जब ये मिलते हैं, जुड़ते हैं, तब एक संरचना होती है, रचना होती है, क्रिएटिव होता है कुछ। और विघटन भी उसका अंत होता है कि और वो टूट करके प्रकृति में ही मिल जाएगा, ये भी उसका अंत है। ये संयोग और विघटन की क्रिया कुछ निश्चित नियमों के अनुसार होती है। पानी से बर्फ और बर्फ से पानी बन जाने की क्रिया प्राकृतिक परिवर्तन का ही उदाहरण है। इन्होंने कहा कि बर्फ है, बर्फ से पानी बन गई, जब टेम्परेचर बहुत माइनस में चला गया तो वही पानी से बर्फ बन गया, तो ये क्या है? ये प्राकृतिक एक परिवर्तन का उदाहरण है। ये भौतिक संसार ही सत्य है। क्या कहा इन्होंने? देखो इतना है केवल सिद्धांत, एक नंबर सिद्धांत, ठीक, इतना जितना मैं बॉक्स में रेक्टेंगुलर कर रही हूँ। ये भौतिक संसार ही सत्य है, आध्यात्मिक संसार मात्र एक कल्पना है। अभी आपने आइडियलिज्म में पढ़ा था कि अध्यात्म ही सब कुछ है, लेकिन प्रकृतिवादियों का कहना है कि नहीं, भौतिक संसार ही सब कुछ है, अध्यात्म आध्यात्मिक जो है, जो स्पिरिचुअलिटी है, वो सिर्फ एक कल्पना है, ठीक। <clears throat> इन्होंने कहा कि पदार्थ ना कभी बनता है और ना ही उसका नाश हो सकता है, वो मात्र क्या होता है, परिवर्तित हो सकता है। तीसरा सिद्धांत था प्रकृतिवादी का कि संसार प्रकृति द्वारा निर्मित है। संसार जो है, ये जो वर्ल्ड है, इसमें आप जो चीज़ें देख पा रहे हैं, ये सब कुछ किसके द्वारा निर्मित है? प्रकृति के द्वारा निर्मित है। प्राणियों में चेतना तत्व आत्मा के विकास के प्रश्न के संबंध में प्रकृतिवादी कहते हैं, क्या कहते हैं कि प्रकृति के पदार्थ परमाणुओं के संयोग से बनते हैं और परमाणु इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स के संयोग से बनते हैं। ये तो आपने केमिस्ट्री में ही पढ़ा होगा, जिनमें क्रियाशीलता पाई जाती है। इनके कारण ही जड़ जीव में चेतना का विकास होता है। प्रकृतिवादियों के अनुसार आत्मा पदार्थजन्य चेतना तत्व है, ठीक।
जैविक प्रकृतिवादियों के अनुसार मनुष्य का विकास निम्न प्राणी से उच्च प्राणी के रूप में हुआ है। ये आपके क्या है, कुछ सिद्धांत है किसके, प्रकृतिवादी के। तो आप आप सारे पढ़ लोगे तो आपको याद केवल चार पांच से आप हेडिंग बना करके आंसर लिख सकते हैं। अच्छा, छोटा क्वेश्चन कैसे बन सकता है कि प्रकृतिवादी और आदर्शवादियों में क्या अंतर बताइए। तो मुख्यतः अंतर ये कि आदर्शवादी स्पिरिचुअलिटी यानी आध्यात्मिक को सब कुछ मानते थे। ये कहते थे कि स्पिरिचुअलिटी जो अध्यात्म है वो सिर्फ कल्पना मात्र है, <clears throat> भौतिक जगत ही सब कुछ है और इसी यही प्रकृति में जो तत्व पाए जाते हैं इनके संयोग से चीज़ें बनती हैं और इसी में विलीन हो जाती हैं। लेकिन आदर्शवादियों का मानना ऐसा नहीं था। आइए जरा तो सुन लेते हैं। आदर्शवादी के अनुसार परमात्मा क्या था, सत्यम शिवम सुंदरम के गुणों से युक्त है, जबकि प्रकृतिवादी परमात्मा के अस्तित्व को ही स्वीकार नहीं करते जो आपके प्रकृतिवादी होते हैं। आदर्शवादी मनुष्य के माध्यमिक तथा नैतिक पहलू पर जोर देता है। मनुष्य पृथ्वी में सबसे पहले श्रेष्ठ आदर्शात्मक तथा बुद्धिमान है, जबकि प्रकृतिवादी के अनुसार पृथ्वी का सबसे उच्चतम पशु है। ठीक, उसके बाद में क्या इसका स्पष्टीकरण परिणाम स्वरूप दृष्टि से अंतर है। आदर्शवाद विचारों या आध्यात्मिकता को अंतिम सत्ता मानता है, जबकि जो प्रकृतिवादी है वो भौतिक तत्वों को अंतिम सत्ता मानता है। यही सब है डिफरेंस, समझिएगा। आदर्शवादी जो है वो सांसारिक विकास को विशिष्ट उद्देश्य का प्रयोजन मानते हैं। ये विकास शाश्वत आदर्शों की ओर रहा है, जबकि प्रकृतिवादी जो है वो सांसारिक विकास को एक प्रक्रिया मात्र मानता है। ये विश्वास यथार्थ है और इसका कोई भी उद्देश्य नहीं है। आदर्शवाद का दृष्टिकोण नैतिक तथा आध्यात्मिक है, वहीं प्रकृतिवादी का दृष्टिकोण यांत्रिक व भौतिक है। आदर्शवादी मनुष्य की नैसर्गिक प्रवृत्तियों को विशेष महत्व न देकर के उनके शोधन तथा दमन के लिए कहते हैं, वहीं प्रकृतिवादी मनुष्य की नैसर्गिक प्रवृत्तियों को ही सर्वश्रेष्ठ तथा नैसर्गिक मानते थे। शैक्षणिक अंतर क्या है दोनों में? तो जो आदर्शवादी हैं उनके शाश्वत मूल्य क्या है, धर्म है, आदर्श है, इन सबको सामने रखकर पाठ्यक्रम का निर्माण करते हैं। लेकिन जो प्रकृतिवादी है उनका जो करिकुलम का निर्माण होता है वो बालक को नैसर्गिक प्रवृत्तियों, रुचियों, इंटरेस्ट जो होता है, व्यक्तियों में भिन्नताएं जो होती हैं, इनको महत्व देते हैं। आदर्शवाद के विचार के अनुसार शिक्षा के प्रमुख उद्देश्य आत्मानुभूति व नैतिकता, शाश्वत मूल्यों का प्राप्ति तथा पूर्ण दर्ज को प्राप्त करना है, जबकि प्रकृतिवादी के अनुसार जो आपके नेचुरलिज्म है इनके अनुसार शिक्षा का उद्देश्य आत्म प्रकाशन करना है। ठीक है, इस तरीके से ये कुछ क्या होगा, इनके डिफरेंस हो गए। अब बारी आएगी आपकी प्रयोजनवाद की, तो फटाफट से आप लोग ये पढ़ लीजिए आइडियलिज्म और प्रकृतिवाद आपका कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से हम आपको प्रयोजनवाद करा रहे होंगे। फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। जैसे ही फटाफट से व्यूज़ हो जाएंगे वैसे ही हम आपको करवा देंगे, क्योंकि ये जो वाद हैं, चाहे वो आपका इसके बाद यथार्थवाद है, रियलिज्म, आइडियलिज्म है ना, नेचुरलिज्म, ये प्रैग्मेटिज्म, ये चारों इंपॉर्टेंट है। तो हमने आपको दो तो करवा दिए हैं, आदर्शवाद और प्रकृतिवाद। अब बारी है आपके प्रयोजनवाद की, उसके बाद में आपके यथार्थवाद की। तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। जितनी जल्दी आप ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करेंगे उतनी जल्दी आपकी क्लासेस कंप्लीट करवाएंगे Paper 1 की। पेपर 3 की फ्री पीडीएफ आपकी PG Point live app पे फ्री पीडीएफ के सेक्शन में पड़ी है, वो पढ़ते रहो। उसमें सब कुछ बहुत अच्छे से बहुत छोटा छोटा सा लिखा है, हैंड रिटन नोट्स आपको फ्री में दे रहे हैं, वो सिर्फ कुछ दिनों के लिए है, तो इसलिए जितना अच्छे से पढ़ सकते हो पढ़ लो आप, है ना।
उसके अलावा Paper 2 की जो क्लासेस है वो आप ऑलरेडी प्लेलिस्ट बनी हुई है शिक्षा के समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य के नाम से, वो पढ़ सकते हैं। समावेशी शिक्षा की भी प्लेलिस्ट बनी है, वो भी पढ़ सकते हैं। उसके अलावा मूल्य एवं शांति शिक्षा जो है उसकी प्लेलिस्ट बनी है, आप सब पढ़ सकते हैं। प्लेलिस्ट हर एक चीज़ की बनी है, ये तो सिर्फ एक रिवीजन मात्र है आपका, बस आप ऐसे समझ लीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। धन्यवाद।